नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
ग्रामीण विकास विभाग में मनरेगा के लिए वैकेंसी 20 सितंबर तक करें आवेदन। ग्रामीण विकास विभाग ने मनरेगा कोषांग के लिए वैकेंसी निकाली है। बता दें कुल छः पोस्ट के लिए नौ वैकेंसी है। इसके तहत अवर सचिव स्तर के विशेष कार्य पदाधिकारी, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर, सहायक वन संरक्षक, सहायक कंप्यूटर प्रोग्राम और अकाउंटेंट पद के लिए वैकेंसी निकाली गई है। इच्छुक उम्मीदवार आगामी 20 सितंबर 2021 तक ऑफलाइन आवेदन जमा कर सकते हैं। बता दें सभी नियुक्ति कॉन्ट्रैक्ट पर आधारित होगी। मौसम विज्ञानी अभिषेक आनंद ने बताया है कि राज्य में मानसून का टर्फलाइन मेदिनीनगर से होकर गुजर रहा है। इसके साथ ही एक दबाव का चक्रवाती क्षेत्र झारखंड और दक्षिण बिहार के ऊपर अपना प्रभाव दिखा रहा है। वहीं एक दूसरा कम दबाव का क्षेत्र दक्षिण गुजरात में बना हुआ है। इसका प्रसार झारखंड तक देखने को मिल रहा है। ऐसे में अगले दो से तीन दिनों तक राज्य के विभिन्न जिलों में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश देखने को मिल सकती है। कोरोना से हुए अनाथ बच्चों का हो रहा रजिस्ट्रेशन। Ranchi जिला प्रशासन ने वैश्विक महामारी कोरोना के कारण अनाथ हुए बच्चों को केंद्र सरकार की पीएम केयर फॉर चिल्ड्रेन योजना का लाभ दिलाने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। योजना के तहत कोरोना महामारी में अनाथ हुए उन बच्चों जिनके माता पिता पालनहार या गोद लेने वाले अभिभावक की मृत्यु हुई है, उन्हें आर्थिक, शैक्षणिक एवं स्वास्थ्य आदि का लाभ पहुंचाया जाएगा। बता दें portal PM care for children dot in पर इसके लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराया जा सकता है। सखी मंडल की दीदियां बना रही राखियां। झारखंड की ग्रामीण महिलाएं पलास ब्रांड के जरिए आत्मनिर्भरता के पथ पर अग्रसर हो रही है। बता दें इस राखी के त्यौहार में भी ग्रामीण महिलाएं साधारण धागे की राखी के साथ साथ रेशम के धागे की राखी बनाकर अपने हुनर को पहचान देने का कार्य राज्य सरकार के सहयोग से कर रही है। बता दें गोड्डा निवासी रीना देवी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को रेशम धागों से हस्तनिर्मित राखी भेंट की और उन्हें धन्यवाद दिया। सरकारी स्कूल में पढ़ रहे छात्रों को हर माह देनी होगी परीक्षा। राज्य के सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले कक्षा तीन से आठ तक के बच्चों की मानसिक जांच परीक्षा ली जाएगी। झारखंड शिक्षा परियोजना निदेशक ने इस संबंध में सभी क्षेत्रीय शिक्षा उपनिदेशक, जिला शिक्षा पदाधिकारी व जिला शिक्षा अधीक्षक को पत्र भेजा है। जिलों को भेजे गए पत्र में कहा गया है कि भारत सरकार द्वारा इस वर्ष नवंबर में राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वे का आयोजन किया जाएगा। बता दें सर्वे के आधार पर स्कूली शिक्षा में राज्यों की रैंकिंग जारी की जाती है। ऐसे में परीक्षा की तैयारी के लिए प्रतिमाह बच्चों के मूल्यांकन का निर्णय लिया जाएगा। बच्चों के मूल्यांकन के लिए जेसीईआरटी प्रश्न पत्र तैयार करेगा। स्कूलों को ऑनलाइन प्रश्न पत्र उपलब्ध कराया जाएगा।
Ranchi विश्वविद्यालय में शिक्षक व छात्र को मिलेगा अंतर्राष्ट्रीय अवार्ड। Ranchi विश्वविद्यालय के पीजी जियोलॉजी विभाग के एक छात्र और एक शिक्षिका ने कीर्तिमान बनाया है। बता दें, विश्व स्तर पर कोलिन और टीएसओपी अवार्ड के लिए केवल छह लोगों का चयन किया गया है। इसमें Ranchi विश्वविद्यालय के दो लोग भी शामिल हैं। बता दें, कोलिन और टीएसओपी अवार्ड के लिए Ranchi विश्वविद्यालय के छात्र विक्रम यादव और टीएसओपी अवार्ड के लिए असिस्टेंट प्रोफेसर नीलू तिर्की का चयन हुआ है। ये दोनों डॉक्टर बी आर झा के नेतृत्व में रिसर्च कर रहे हैं। डॉक्टर बी आर झा ने बताया कि यह प्रतिष्ठित अवार्ड है। 25 लाख का इनामी नक्सली हजारीबाग से गिरफ्तार। भाकपा माओवादी के स्पेशल कमेटी के सीनियर कमांडर प्रघुमन शर्मा को हजारीबाग पुलिस और आईबी ने संयुक्त कार्रवाई कर बिहार झारखंड बॉर्डर स्थित चौपारण कोठो डूमर पहाड़ के नीचे से गिरफ्तार किया है। बता दें, वह संगठन के स्पेशल एरिया कमेटी के सक्रिय सदस्य और ईस्टर्न रीजनल ब्यूरो के शीर्ष नेता हैं। इस पर झारखंड सरकार ने 25 लाख और बिहार सरकार ने पचास हजार का इनाम घोषित किया है। बता दें, हजारीबाग एसपी मनोज रत्न चौथे ने बताया कि वह मगध जोन का सबसे प्रमुख सदस्य है। वह संगठन का आईडी एक्सपर्ट भी है। एकजुट होकर केंद्र की गलत नीतियों से लड़ सकेंगे सीएम हेमंत। अखिल भारतीय कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने विपक्षी एकजुटता की कवायद के तहत शुक्रवार को कई प्रमुख विपक्षी नेताओं के साथ ऑनलाइन बैठक की। इस बैठक में पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र, तमिलनाडु और झारखंड के मुख्यमंत्री शामिल हुए। बैठक के जरिए विपक्षी दलों को एकजुट कर केंद्र सरकार की गलत नीतियों के खिलाफ लड़ाई को धार देने का प्रयास किया जा रहा है। बता दें, इस दौरान झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि विपक्षी पार्टियां एकजुट होकर ही केंद्र सरकार की गलत नीतियों से मुकाबला कर सकेगी। झारखंड विधानसभा के मानसून सत्र में पास होगा मेडिकल प्रोटेक्शन एक्ट। झारखंड में चिकित्सकों एवं पैरामेडिकल कर्मियों को सुरक्षा प्रदान करने वाला झारखंड चिकित्सा सेवा से संबद्ध व्यक्तियों चिकित्सा सेवा संस्थान विधेयक तीन सितंबर से शुरू होने वाले विधानसभा के मानसून सत्र में आएगा। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने इस विधेयक से संबंधित प्रस्ताव पर अपनी स्वीकृति देते हुए इसे विधानसभा के मानसून सत्र में ही लाने के निर्देश विभाग के पदाधिकारियों को दिए हैं। बता दें, राज्य में तीन साल बाद इस विधेयक को एक बार फिर विधानसभा की स्वीकृति लेने के प्रयास हो रहा है। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 223 है। भारत में चौंतीस हजार दो सौ अठासी नए केस मिले हैं। वहीं भारत में छत्तीस हज़ार दो सौ अड़तालीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख पचपन हज़ार तीन सौ इक्यानवे है।
हेमंत सरकार के खिलाफ 21 को मानव श्रृंखला बीजेपी। वित्तीय व्यवस्था विकास के मसले पर झारखंड की हेमंत सरकार को लगातार घेर रही भाजपा अब मानव श्रृंखला बनाकर विरोध प्रदर्शन करेगी। बता दें, भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने शुक्रवार को प्रदेश कार्यालय में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह घोषणा की है। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार की गहरी निंद्रा को तोड़ने को लेकर भाजपा शनिवार को राज्य के सभी दो सौ चौंसठ प्रखंड व तीन महानगरों में मानव श्रृंखला बनाएगी। भाजपा अब राज्य सरकार के खिलाफ आर पार की लड़ाई लड़ेगी। हजारीबाग में बंदूकधारियों ने सात ग्रामीणों को किया अगवा। हजारीबाग जिले के टाटीझरिया थाना क्षेत्र के मुरुमातू गांव में चलाए जा रहे पत्थर खदान व क्रेशर से अपराधियों ने सात युवकों को अगवा कर लिया है। हालांकि इसमें से पांच को छोड़ दिया गया। बता दें, दो मजदूर अब भी अपराधियों की गिरफ्त में हैं। अगवा किए गए युवकों में से मुरुमाती निवासी राजेश गांझू, प्रेम गांझू, मेरू निवासी शशि कुशवाहा, योगेंद्र कुशवाहा, अरुण कुशवाहा और दो इचका क्षेत्र के निवासी थे। Ranchi डीसी जवानों से करवा रहे घरेलू काम, police association. Jharkhand police mess association तथा Ranchi उपायुक्त के बीच विवाद प्रारंभ हो गया है। बता दें, प्रांतीय अध्यक्ष राकेश कुमार पांडे ने Ranchi के उपायुक्त छवि रंजन पर गंभीर आरोप लगाए हैं। वहीं पूरे आरोप के पीछे कई कहानी सामने आ रही है। राकेश कुमार पांडे ने कहा है कि Ranchi के डीसी के आवास में अंगरक्षक के रूप में आठ जवान और क्यूआरटी में दस जवान तैनात हैं। डीसी इन जवानों से सगे संबंधियों व बच्चे के घरेलू कार्य करवा रहे हैं। वहीं उपायुक्त के गोपनीय कार्यालय के सूत्रों की माने तो उपायुक्त का कोई बच्चा नहीं है। झारखंड के गढ़वा जिले के पुलिस अधीक्षक अंजनी कुमार झा ने कांडी थाना में प्रतिनियुक्त सहायक अवर निरीक्षक राहुल कुमार को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया है। बता दें, करप्शन के आरोप में एसीबी ने राहुल कुमार के विरुद्ध यह एक्शन लिया है। जानकारी के अनुसार थाने में दर्ज प्राथमिकी को लेकर एक सूचक ने एसपी को आवेदन देकर राहुल कुमार पर पैसा मांगने का आरोप लगाया था। साथ ही परिणाम स्वरूप एएसआई से बातचीत का ऑडियो भी एसपी को उपलब्ध कराया था। एसपी ने इसे गंभीरता से लेते हुए इसकी जांच का आदेश दिया है। मनरेगा में इक्यावन करोड़ की गड़बड़ी, पलामू गढ़वा में अधिक। ग्रामीणों के रोजगार का बड़ा सहारा बने मनरेगा के वित्तीय अनियमितता से जुड़े मामले भी कम नहीं है। बता दें, विभिन्न जिलों से मनरेगा में व्याप्त घपले के मामले सामने आते ही रहे हैं। बता दें, राज्य भर से आने वाले इन मामलों को अब एक साथ आंका गया तो यह इक्यावन पॉइंट दो नौ करोड़ के वित्तीय गड़बड़ी के रूप में सामने आया है। मनरेगा की वित्तीय अनियमितताओं पर लगाम लगाने के लिए पिछले दिनों किए गए सोशल ऑडिट में यह बात सामने आई है।
दिल्ली से Ranchi आए पाँच विमान यात्री संक्रमित। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट में शुक्रवार को पाँच विमान यात्री कोरोना संक्रमित मिले हैं। बता दें वे सुबह विस्तार एयरलाइंस से दिल्ली से Ranchi पहुँचे थे। एयरपोर्ट पर कोविड जांच में पाँचों यात्री के पॉजिटिव होने की पुष्टि हुई है। जब तक कोविड जांच रिपोर्ट आती तब तक वे अपने गंतव्य स्थान को निकल चुके थे। इसके बाद पांचों को मोबाइल पर संक्रमित होने की सूचना दी गई है। इसके साथ ही उनके आसपास बैठे यात्रियों की भी तलाश हो रही है, उनकी भी जांच की जाएगी। पंचायत चुनाव पर मंत्री आलमगीर का जवाब। झारखंड में पंचायत चुनाव की तैयारियां शुरू हो चुकी है। बता दें ग्रामीण विकास और संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने दलगत आधार पर पंचायत चुनाव की अटकलों को खारिज करते हुए कहा कि पंचायती राज विभाग की ओर से दलगत आधार पर पंचायत चुनाव कराने पर विचार नहीं किया गया है। उन्होंने कहा कि सरकार पंचायत चुनाव जल्द कराने की तैयारी में जुटी है। संसदीय कार्य मंत्री ने कहा कि त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के लिए मतदान सूची की छपाई का काम शुरू हो गया है। बीजेपी कल देश का ही नाम बदल देगी, रामेश्वर उरांव। झारखंड के कांग्रेस अध्यक्ष सह वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा है कि भाजपा जो खेल खेल रही है वह देश के लिए खतरनाक है। कल वह देश का नाम बदल देगी, तिरंगे का रंग बदल देगी। उन्होंने कहा, ध्यानचंद महान खिलाड़ी थे, उनके नाम पर बड़े से बड़ा संस्थान खुले, किसे ऐतराज है, लेकिन राजीव गांधी साधारण व्यक्ति नहीं थे, उनका नाम बदल देने से चीजें नहीं बदल जाती। रिम्स दवाई दोस्त बंद। Ranchi के रिम्स परिसर में संचालित दवाई दोस्त अब बंद हो गई है। बता दें दवाई दोस्त के बंद होने से रिम्स में इलाजरत व आसपास के मरीजों को सस्ती और जेनरिक दवा मिलने से वंचित हो गए हैं। रिम्स प्रबंधन ने 20 अगस्त 2021 तक रिम्स परिसर से दुकान को हटा लेने का निर्देश दिया था। इसी के आलोक में दवाई दोस्त संचालक ने दुकान बंद करने का फैसला लिया है। Ranchi रेलवे स्टेशन की बदलेगी सूरत। Ranchi रेलवे स्टेशन की तस्वीर जल्द बदली बदली सी दिखेगी। बता दें यात्रियों के बैठने के लिए न सिर्फ नई तकनीक से चबूतरे बनेंगे, बल्कि स्टॉल, स्ट्रेचर व व्हील चेयर भी व्यवस्थित दिखेंगे। पार्किंग में भी सलीके से वाहन लगे दिखेंगे। बता दें डीआरएम प्रदीप गुप्ता ने निरीक्षण के दौरान अधिकारियों को आवश्यक निर्देश दिए हैं। धन्यवाद।